हेलो फ्रेंड्स, आज हम 9th class की BOOK MOMENTS के chapter 10 The BEGGAR written by ANTON CHEKHOV के QUESTIONS ANSWERS करेंगे। अगर आपको इस चैप्टर की फुल हिंदी एक्सप्लेनेशन देखनी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ऐसा कर सकते हैं। आइए करते हैं इस चैप्टर के QUESTIONS ANSWERS। Has Luskov become a beggar by circumstance or by choice? Luskov जो इस चैप्टर में एक बैगर है उसके बारे में बताना है। जब वह बैगर बना तो ऐसा सर्कमस्टांसेस की वजह से हुआ या वह अपनी चॉइस से बैगर बना। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन का answer. Luskov has become a beggar not by choice. Luskov choice से बैगर नहीं बना है, बट बाय सर्कमस्टांस। सर्कमस्टांस ही ऐसे थे, परिस्थिति ही ऐसी थी कि उसे बैगर बनना पड़ा। In reality he was a singer in a Russian choir. Russian choir में एक सिंगर था, but he was expelled from his job because of his drunkenness. लेकिन उसे जॉब से निकाल दिया गया था और उसका मुख्य कारण था कि वह ड्रिंक करता था। His drinking habit made him weak and he could not work. उसकी ड्रिंकिंग की हैबिट ने उसे कमजोर बना दिया और अब वह काम नहीं कर सकता था। सो ही स्टार्टेड बेगिंग, इसलिए उसने भीख मांगना शुरू कर दिया, बेगिंग शुरू कर दी। What reasons does he give to Sergei for his telling lies? Luskov Sergei को झूठ बोलने के क्या कारण बताता है? ही यहां किसके लिए प्रयोग हुआ है? लस्कोव के लिए, क्योंकि लस्कोव झूठ बोलता था, झूठ मांग कर बोल करके बेगिंग करता था, तो वह क्या कारण देता है कि वह झूठ क्यों बोलता है? Luskov tells Sergei that no one would help him if he told the truth, कि यदि उसने सच बताया तो कोई भी उसकी हेल्प नहीं करेगा।
He also explains that he gets both money and sympathy after telling lies. वह यह भी एक्सप्लेन करता है कि उसे पैसा और सिंपथी, पैसा और सहानुभूति दोनों प्राप्त हो जाते हैं, दोनों मिल जाते हैं आफ्टर टेलिंग लाइज, झूठ बोलने के बाद। अगर वह झूठ बोलता है तो लोग उसके प्रति सिंपथी भी रखते हैं और उसे पैसा भी देते हैं। What lies does Luskov tell Sergei to beg? कौन कौन से ऐसे झूठ हैं जो सरगई को लस्कोप बताता है भीख मांगने के लिए, कि जब वह भीख मांगता है तो कौन कौन से झूठ बोलता है? क्योंकि सरगई ने लस्कोप की इस चीटिंग की हैबिट को, कि वह सबको चीट करता है झूठ बोल करके, उसे पकड़ लिया था। अब लस्कोप उसे एक्सप्लेन करता है। Luskov tells Sergei that for eight years he was a school teacher, but he lost his job through intrigues. Luskov Sergei को बताता है कि आठ साल वह एक स्कूल का टीचर रहा था, लेकिन उसने अपनी जॉब जालसाजी की वजह से, इंट्रीग्स की वजह से खो दी। उसके खिलाफ जो है लोगों ने फॉल्स स्टेटमेंट बनाए। Secondly he tells that he was a student, और दूसरा झूठ यह बताता है कि वह एक बार एक स्टूडेंट रहा था, हु हैड बीन एक्सपेल्ड, जिसको भी बाहर निकाल दिया गया था। तो ये दो झूठ लस्कोप सरगई को बताता है, उसके सामने बोलता है ताकि उसे भीख मिल जाए और उसका काम चल जाए। Why was Sergei angry? जो सरगई है वह नाराज क्यों था? Sergei was angry because Luskov used to tell lies in order to get money from people. Sergei इस वजह से नाराज था क्योंकि लस्कोप हमेशा झूठ बोलता था। और झूठ क्यों बोलता था? क्योंकि उसे लोगों से पैसा चाहिए था। In order to get money. In this way he was cheating others. और इस प्रकार से लस्कोप दूसरों को चीट कर रहा था। यही कारण था कि सरगई उससे नाराज था। Why did the advocate Sergei threaten to send the police for the listener? अब यहाँ पे लिसनर कौन है? लिसनर है यहाँ पे लस्कोप। और जब लस्कोप झूठ बोलता है और अपनी गलती को एक्सेप्ट नहीं करता है, तब सरगई कहता है कि वह पुलिस को तुम्हें पकड़ने के लिए भेजेगा, उसको ऐसी धमकी देता है। तो ऐसा क्यों करता है सरगई? यही पूछा है कि उसको धमकी क्यों देता है। The advocate Sergei threatened to send the police for Luskov because the latter was not ready to admit. Latter का मतलब बाद वाला, बाद वाला कौन? लस्कोव। तो यहाँ लेटर किसके लिए यूज हुआ है? लस्कोव के लिए, क्योंकि जो बाद वाला है, जो लस्कोव है, was not ready to admit, वह एडमिट करने के लिए रेडी ही नहीं था, that he was telling lies, कि वह झूठ बोल रहा है। अगर वह ये बात एडमिट कर लेता तो एडवोकेट सर्गेई को ऐसी बात कहने की जरूरत नहीं पड़ती। हालाँकि बाद में लस्कोव एडमिट कर लेता है कि वह झूठ बोल रहा था। Who was Olga? How did she help Luskov? Olga कौन थी और वह लस्कोव की मदद कैसे करती है? Olga was the cook of Sergei. Sergei की कुक थी। She helped Luskov by chopping wood for him. वह लस्कोव की मदद इस प्रकार से कर देती है कि वह इसके लिए वुड चॉप कर देती है। जो काम सर्गेई ने लस्कोव को दिया था वह काम ओल्गा उसके लिए कर देती है। Where did Sergei send Luskov? What advice did he give him? Sergei Luskov को कहाँ भेजता है और वह उसे क्या सलाह देता है? Sergei sent Luskov to his friend to work as a copywriter. Sergei Luskov को अपने एक फ्रेंड के पास भेजता है और वहां पर क्या काम होता है? कॉपीराइटर का, यानी कि कॉपी करने का कार्य होता है। He advised him to work hard and not to drink. और वैसे सलाह देता है कि एक तो हार्ड वर्क करना है और दूसरा ड्रिंक नहीं करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, where did Sergei see Luskov after two years? What work was he doing then? दो साल के बाद सर्गेई लस्कोव को कहाँ मिलता है और उस समय वह क्या काम कर रहा होता है, यह बताना है। Sergei saw Luskov standing at the ticket window of a theatre after two years. दो साल के बाद एक थिएटर की टिकट विंडो पर सर्गेई लस्कोव को खड़े हुए पाता है। Luskov told Sergei that now he was a notary and he was paid 35 rubles a month. Luskov Sergei को बताता है कि अब वह एक नोटरी का काम करता है और उसे एक महीने के 35 रूबल्स पे किए जाते हैं।
Describe the physical appearance of Luskov when Sergei met him. जब सर्गेई लस्कोव को मिलता है तो लस्कोव की फिजिकल अपीयरेंस कैसी थी, हमने ये डिस्क्राइब करना है। When Sergei met him he observed that Luskov had worn a fawn coloured overcoat. Luskov क्या पहने होता है जब सर्गेई उसे मिलता है? वह एक fawn coloured, fawn coloured yellow colour का, एक स्लाइट येलो कलर का ओवरकोट पहने होता है। And his eyes were dull and drunken, और उसकी आँखें डल थी और उसने ऐसा लगा रहा था जैसे उसने पी रखी हो, जैसे उसने ड्रिंक कर रखी हो, ऐसा लग रहा था। There was a red spot on either cheek, गाल पे रेड स्पॉट था। He was wearing overshoes also, और उसने ओवरशूज भी डाले हुए थे। ओवरशूज आपको पहले भी बता चुका हूँ इस वीडियो के एक्सप्लेनेशन में कि एक शूज के ऊपर दूसरा कोई कवर करने के लिए पहने जाने वाला shoes is called overshoes. Next question, why does Luskov want to go to Kaluga? Luskov Kaluga क्यों जाना चाहता है? कलुगा एक प्लेस का नाम है। Luskov claims that he has an offer of a position in the province of Kaluga. Kaluga प्रांत में उसे एक ऑफर मिला है किसी पोस्ट के लिए, किसी पोजीशन के लिए। लस्कोव ऐसा क्लेम करता है। So he wants to go there, इसलिए वह वहाँ जाना चाहता है। What offer was made by Sergei to the beggar and why? Sergei ने बैगर को एक ऑफर दी थी, वह ऑफर क्या थी ये बताना है और क्यों ऐसी ऑफर बैगर को सर्गेई के द्वारा दी गई। Sergei offered Luskov to chop wood for him. Sergei ने इसे वुड चॉप करने का कार्य दिया था एंड अर्न मनी, कि भाई वह वुड चॉप करे और पैसा कमाए। He made the offer because he believed that people could be reformed by hard work instead of begging, क्योंकि उसे ऐसा लगता था कि भीख मांगने की बजाय हार्ड वर्क करके लोगों में सुधार किया जा सकता है, लोगों को सुधारा जा सकता है। Is Luskov a willing worker? क्या लस्कोव एक विलिंग वर्कर है? क्या वह काम करना चाहता है? Why then does he agree to chop wood for Sergei? अगर ऐसा नहीं है तो वह सर्गेई के लिए वुड चॉपिंग का काम करने के लिए कैसे सहमत हो जाता है?
Luskov is not a willing worker. Luskov काम करना ही नहीं चाहता। Because alcohol had made him very weak, क्योंकि अल्कोहल ने उसे बहुत कमज़ोर कर दिया था। वह ड्रिंक करता था, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया था। But he agrees to chop wood for Sergei because of pride and shame. लेकिन वह सरगई के लिए काम करने के लिए तैयार हो जाता है, वुड चॉप करने के लिए। और ऐसा क्यों करता है? केवल उसने प्राइड और शेम के कारण, क्योंकि उसने ऐसा कह दिया था कि वह काम करना चाहता है लेकिन उसे काम नहीं मिलता। तो because of pride and shame he agrees to chop wood for Sergei. He does so, ऐसा क्यों करता है ये भी बताया है, because he had earlier expressed his willingness to do work, क्योंकि उसने पहले ही सरगई के सामने काम करने की इच्छा जता दी थी, एक्सप्रेस कर दी थी, व्यक्त कर दी थी कि वह काम करेगा, इसलिए उसे बाद में काम करने के लिए रेडी होना पड़ा था। Who was the pseudo teacher? Pseudo teacher मतलब जो झूठा हो, क्योंकि उसने झूठ बोला था कि वह एक विलेज स्कूल टीचर है, इसलिए यहाँ पर पूछा है who was the pseudo teacher, why did he not chop wood. Pseudo teacher कौन था और वह वुड चॉप क्यों नहीं करता है, ये भी बताना है। Luskov was the pseudo teacher. He did not chop wood because he was very weak, both physically and mentally. Luskov को यहाँ सूडो टीचर कहा गया है और वह इसलिए वुड चॉप नहीं करना चाहता था क्योंकि वह फिजिकली शारीरिक रूप से और मेंटली मानसिक रूप से दोनों ही प्रकार से कमजोर हो चुका था। He sat on a log and lost in his thoughts. वह तो केवल एक बड़े से लकड़ी के लट्ठे पर बैठ जाता है और अपने विचारों में खो जाता है। I am very happy that my words have taken effect. Why does Sergei say so? Sergei ने लस्कोप को ऐसा कहा था कि मैं बहुत खुश हूं क्योंकि मेरे शब्दों का तुम्हारे ऊपर प्रभाव पड़ा है। Sergei found that Luskov was sober, gloomy and silent this time. Sergei ने पाया कि लस्कोप अब सोबर है, ग्लूमी उदास है और साइलेंट है, चुपचाप है। Now the beggar was helping in packing and hauling of furniture. और अब ये बैगर जो लस्कोप है वो पैकिंग करने में भी हेल्प कर रहा था और फर्नीचर को गाड़ी में रखने में भी उसमें मदद कर रहा था, उसको सहारा दे रहा था। और ये बात तब की है जब सरगई अपने नए घर में शिफ्ट हो रहे थे, दूसरी जगह शिफ्ट हो रहे थे और सरगई ने उसे काम करने के लिए हायर किया था। तब सरगई ऐसा पाता है कि वह सोबर, ग्लूमी और साइलेंट है। Sergei was right in saying, और सरगई फिर ऐसा कहता है कि I am very happy that my words have taken effect. ऐसा इसलिए कहता है और ऐसा कहने में बिल्कुल सही भी है, because he wanted to give an option to quit begging, क्योंकि वह उसे बेगिंग करने से रोकना चाहता है और उसके लिए उसे एक ऑप्शन देना चाहता है। तो ऐसी बात कहकर वह उसे एनकरेज कर रहा है। Luskov is earning 35 roubles a month. How is he obliged to Sergei for this? Luskov एक महीने में 35 रूबल्स अर्न कर रहा है, इसके लिए वह सरगई के प्रति कैसे ऑब्लाइज्ड है, कैसे कृतज्ञ है, कैसे उसका आभारी है, ये बताना है। Luskov is earning 35 roubles a month as a notary. एक नोटेरी का काम करके वह 35 रूबल्स एक महीने में अर्न कर रहा है। He is obliged to Sergei for this because he got the job as recommended by Sergei. वह सरगई के प्रति इसलिए ऑब्लाइज्ड है क्योंकि उसको ये जॉब सरगई ने ही रिकमेंड की थी और सरगई की वजह से ही उसे ये जॉब मिली थी। Write down about Sergei. Sergei के बारे में बताना है, डिस्क्राइब करना है। Sergei is an advocate. Sergei एक एडवोकेट है। He hates lies. उसे झूठ बोलने से नफरत है। He is short tempered. वह शॉर्ट टेम्पर्ड भी है। And chides Luskov for cheating. और वह चीट करने के लिए लस्कोव को चाइड भी करता है, उसको फटकारता भी है। He believes that hard work can reform anyone. उसे ऐसा विश्वास है कि हार्ड वर्क किसी को भी रिफॉर्म कर सकता है। So he gives Luskov work. इसलिए वह लस्कोव को काम देता है टू चॉप वुड, वुड को चॉप करने का। He supports the beggar. वह बैगर को सपोर्ट करता है and sends him to his friend, और उसको अपने फ्रेंड के पास भेजता है। There he works as a notary and earns 35 roubles a month. वहां पर जो बैगर है, जो लस्कोव है, वह एक नोटरी के तौर पे काम करता है और 35 रूबल्स एक महीने में कमाता है। After 2 years when Sergei meets Luskov he is very happy. और 2 साल के बाद जब सरगई दोबारा लस्कोव को मिलता है तो वह बहुत खुश भी होता है। इन शॉर्ट हम कह सकते हैं Sergei is a good person, Sergei एक अच्छा व्यक्ति है।
आइए करते हैं last question, write about Olga. Olga के बारे में लिखना है। ओल्गा कौन है? Olga is the cook of Sergei, Sergei की कुक है। She is a kind lady, वह एक बहुत दयालु महिला है। She appears to be ill tempered, हालांकि वह हमें बुरी प्रतीत होती है कि उसका स्वभाव बेकार है, बट गुड इन नेचर, लेकिन वह नेचर में बहुत अच्छी है। She scolds and curses Luskov but also sheds tears for him. वह लस्कोव को डांटती है, उसको भला बुरा कहती है, लेकिन उसके लिए आंसू भी बहाती है, उसके लिए रोती भी है। She also chops wood for Luskov. Luskov के लिए वह वुड चॉपिंग का काम भी करती है। So that he could earn some money, ताकि वह कुछ पैसा कमा सके। In short it is Olga, यह ओल्गा ही है हु सेव्स लस्कोव्स लाइफ, जो लस्कोव के जीवन को बचाती है। आई होप आपको सभी क्वेश्चन आंसर्स समझ में आ गए होंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। कमेंट बॉक्स से कमेंट अवश्य लिखें और रेड बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you, have a nice time.